स्वागत है आप सबका ICC men's T twenty world cup 2024 के मैच नंबर 11 के अंदर। मुकाबला है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बनाम पाकिस्तान के बीच में, जो खेला जाएगा grand prairie stadium Dallas के ऊपर। मैच टाइमिंग है रात के 9 बजे। तो आपको एक ब्लॉकबस्टर यहाँ पे मैच देखने को मिलेगा। जो यूएसए की टीम है कनाडा को इसी वेन्यू के ऊपर पहले मैच के अंदर एक स्टेटमेंट के साथ हराती है। 200 का लगभग टारगेट था। एरन जोन्स वहां पर आते हैं और शानदार पारी खेलते हैं जिसके अंदर 10 छक्के शामिल थे। और जो पाकिस्तान की टीम है इसकी बात करते हैं, पिछले कुछ समय से ये टीम आउट ऑफ फॉर्म रही है। अगर आप देखते हैं इनके घर के ऊपर न्यूजीलैंड की सीरीज हुई थी, वहां पे भी बड़े मुश्किल से सीरीज को लेवल अप कर पाए थे। फिर हमने आयरलैंड को इस टीम में देखा जहां पर पहला मैच हारते हैं, फिर दो मैचेस में कमबैक करते हैं। फिर इंग्लैंड की टीम जाती है पाकिस्तान की, वहां पे 2-0 से सीरीज हार के आती है। तो मोराल थोड़ा सा डाउन है पाकिस्तान का, प्लेयर्स सही टाइम पे क्लिक नहीं कर रहे हैं। और जो यूएसए की टीम है वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रही है अपने घर के ऊपर, और भी फैंस इस मैच के अंदर आएंगे जिस तरह से हमने पहला मैच देखा यूएसए को जीतते हुए। तो भाई साहब ये जो मैच है ना देखने लायक होगा। और पाकिस्तान की टीम इस टूर्नामेंट के अंदर सबसे अनएक्सपेक्टेड टीम रहेगी। ये किसी भी दिन किसी को भी हरा देती है और खुद हार जाती है कभी भी किसी भी टीम से। तो एक ऐसी टीम है। तो हम देखते हैं पाकिस्तान का इतिहास 2009 फ्लैशबैक में लेके जाऊंगा आपको मैं, करीबन आप कह सकते हो 14-15 साल पहले ये टीम ने ट्रॉफी उठाई थी 2009 के अंदर। पहले भारत ने ट्रॉफी उठाई, उसके बाद पाकिस्तान ने हाथ मारा था इस ट्रॉफी के ऊपर, और दूसरी बार ये टीम ट्रॉफी उठाना चाहती है। तो देखने लायक ये मैच होने वाला है। और देखते हैं पाकिस्तान यहाँ पर पहुंची गए सर, क्योंकि उन्होंने लास्ट ईयर खेला था ग्रैंड फिनाले विथ इंग्लैंड, याद होगा आपको ऑस्ट्रेलिया के अंदर। इस वजह से पाकिस्तान को डायरेक्ट एंट्री मिली इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर, इनको कोई क्वालिफायर वगैरह खेलना नहीं पड़ा। तो इस वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, क्यों देख रहे हैं भाई साहब आप ये वीडियो, या कोई बहन देख रही है तो उनको भी नमस्कार बहन जी, अगर आप वीडियो देख रही है, क्योंकि मैंने कहा कि आप भाई साहब क्यों वीडियो देख रहे हैं, तो बहनों के लिए भी मैं यहाँ पे शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अगर आप हमसे जुड़े हैं। तो देखो आप grand prairie stadium जो डलास का वेन्यू है, जहाँ पर अभी तक दो पिचेस का इस्तेमाल हुआ है, पिच नंबर 4, पिच नंबर 6। ये पिचेस के जो डिफरेंस थे वो क्या थे आपको बताऊंगा, और भी बहुत से पॉइंट्स है जो मेरे पास ग्राफिक्स के थ्रू आए हैं, और पाकिस्तान टीम की कमजोरी क्या रही है। ठीक है, आपको मजा आएगा ये देख के कि पाकिस्तान की जो वीकनेस है ना वो क्या है। एक मेरे पास प्रूफ के साथ डेटा है जो आप देख रहे हैं, teams with the most 200 plus score batting first, ऐसे ऐसी चीज़ें जो आपको हेल्प करेगी एक टीम को समझने के अंदर बारीकी से। तो बहुत से ग्राफिक्स है, मजा आएगा आपको। हेड टू नंबर्स हैं यहाँ पे, वेन्यू नंबर्स, प्लेयर का फॉर्म, और कुछ शानदार जानदार आंकड़े भी हैं जो आपको मदद करेंगे टॉप क्लास टीम बनाने के अंदर फैंटेसी प्रोस्पेक्टिव से। अगर आप फैंटेसी नहीं खेलते तो भी आपको ये वीडियो बहुत सी नॉलेज दे जाएगा इस मैच के बारे में। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैं बहुत सी अपडेट्स देता रहता हूँ, लिंक दिया हुआ है मैंने नीचे, ज्वाइन कर लेना दोनों पे, ठीक है।
grand prairie stadium Dallas के ऊपर मैच। इस वेन्यू के ऊपर हमने चार जून को एक मैच देखा था, नीदरलैंड और नेपाल का मैच था। क्या हुआ था उस गेम में? 106 बनाए थे, 10 विकेट के नुकसान पे नेपाल की टीम ने इसे बेहतर कर सकते थे क्योंकि उनके जो टॉप क्रिकेटर्स थे दीपेंद्र सिंह अरे, कुशाल माला, सबने रन्स नहीं बनाए थे, वरना एक अच्छा स्कोर बन सकता था। नीदरलैंड चेस करने आती है, इन्होंने आठ बॉल रहते टारगेट चेस कर लिया। शानदार पारी थी वहां पे मैक्स ओडोबर्ड की। इससे पहले 194 बनाया था कनाडा ने। सबको लग रहा था बहुत अच्छा स्कोर है, बहुत मुश्किल से चेस हो पाएगा, बट वहां पे एक बंदा आके खड़ा हो गया, एरन जोन्स आता है, नब्बे रन की खूबसूरत पारी खेल के जाता है। 17.4 ओवर्स के अंदर टारगेट चेस हो जाता है। विशाल पारी थी वो, 183 बना टारगेट यहाँ पे चेस हो गया। ये मेजर लीग का फाइनल था, आपको याद होगा निकोलस पूरन ने कुछ डेढ़ सौ रन बना दिए थे उस मैच में, लगभग 158 बना टारगेट चेस। तो एक अच्छा वेन्यू मेरे हिसाब से इस गेम में। अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करती है 160 170 इजीली बन सकता है। यूएसए भी पहले बैटिंग करती है तो 140 के आसपास इजीली स्कोर बन सकते हैं। यूएसए एक मैच खेली जीती, पाकिस्तान पहली बार इस वेन्यू के ऊपर खेलेगी। दो मैचेस इस वेन्यू के ऊपर हुए हैं, दोनों चेस करते हुए जीते गए। और आयरनी देखो, ये जो टूर्नामेंट है ना ICC men's T twenty world cup का, जितने भी मैचेस मोस्टली हुए हैं, I think एक मैच होगा जो बैटिंग फर्स्ट करते हुए वो जीती थी युगांडा के अगेंस्ट अफगानिस्तान, वरना हर मैच यहाँ पे कोई भी इस वर्ल्ड कप में चेस करते हुए जीते गए। यूएसए होम ग्राउंड प्रत्युर आठ के आसपास रन बनने चाहिए। नीदरलैंड और नेपाल का जो मैच था इस वेन्यू पे पिछला नौ विकेट पेसर का, चार विकेट वहां पे स्पिनर्स के थे। अभी तक इस वेन्यू के ऊपर दो मैचेस हुए, पेसर्स ने तेरह, स्पिनर्स ने छह विकेट निकाला है। पहली बारी में पेसर का नौ, दूसरी पारी के अंदर चार, स्पिनर्स के पहली पारी में चार, दूसरी पारी के अंदर दो विकेट्स है, जिसमें से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स ने चार और ऑफ स्पिनर्स ने दो विकेट निकाला है। पिच की फोटो देखनी है तो आप देख सकते हैं पिच नंबर छः नीदरलैंड वर्सेस नेपाल वाली पिच थी है। उस दिन आपको पता बारिश आई थी, लेट मैच स्टार्ट हुआ था, तो कंडीशंस थोड़ी सी ओवरहेड थी, क्लाउडी वेदर था, तो स्विंग बॉल हो रही थी अच्छा खासा। अगर आपने पूरा मैच देखा, और विवियन किंग में जिस तरह से बॉलिंग कर रहे थे तो वो दिन थोड़ा अलग था। ये देखो आप, पिच नंबर चार ये थी जिसमें यूएसए कनाडा का मैच हुआ। ये पिच नंबर छः, तो आपको ध्यान रखना है कि कौन सी पिच पे मैच हो रहा है, तो आप खुद कई चीज़ों को ऑब्जर्व कर सकते हो। ये पिच नंबर छः के डायमेंशन सत्तर और इकसठ, सामने तिहत्तर मीटर्स था। ये पिच नंबर चार यूएसए कनाडा का जो match number season opener match था उसमें सिक्सटी वन सेवेंटी, सामने की तरफ तिहत्तर, और ये स्टेडियम का व्यू है। तो बहुत ही अच्छा स्टेडियम है। ये आपको उगलू की तरह दिखेगा, क्या बोलते थे यार इसको, जब हम ड्राइंग क्लासेस में बनाया करते थे बचपन के अंदर, बर्फ़ का होता था, ऐसा डिज़ाइन बनी रहती थी वो, पता नहीं क्या कहते थे, उगलू इगलू जाने क्या नाम था भाई, तो बताना आप क्या बोलते थे उसको उस टाइम पे हमारे बचपन के अंदर। तो कैसी लगी आपको PITCH REPORT? ज़्यादा मैं डिस्कस नहीं करूँगा ग्राउंड वगैरह के बारे में, अच्छा ग्राउंड है ये, और वेदर फोकस आपने देखनी तो क्लियर एंड आउट है। तो कैसे लगी PITCH REPORT कमेंट करके बताना मेरे को। चैनल पे नहीं हो तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्या कर रहे हो आप, कर क्या रहे हो मेरे भाइयों, सब्सक्राइब कर लो यार, अच्छा लगेगा मेरे को देख के, मोटिवेशन मिलेगा मेरे भाई बंधु वीडियो देख के, कुछ तो इंटरेक्शन करके जा रहे हैं मेरे साथ। कमेंट कर देना, गाली लिख दो दो एक दो, क्या दिक्कत है, लिख दो यार, ठीक है। पाकिस्तान, मोहम्मद आमिर इमाद वसीम रिकॉर्ड करे गए हैं, आजम खान अब्बास अफरीदी को जगह मिली है, क्योंकि ये दो spots fourteen and fifteenth player की स्क्वाड के अंदर थोड़ी सी डाउटफुल थी, उसमें आजम खान अब्बास को जगह दे दी गई। दोनों टीम्स की राइवलरी बहुत पुरानी है, आज तक एक भी बार फेस ऑफ नहीं किया, पहली बार फेस ऑफ करेंगे तो नई राइवलरी है in the sense. USA Monank Patel open करेंगे स्टीवन टेलर के साथ, फिर आते हैं एंड्रयू गॉस, कड़क क्रिकेटर है, साउथ अफ्रीका से आते हैं। Aaron Jones, Nitish Kumar, Corey Anderson, Harmeet Singh, left arm orthodox spinner, Charlie van Schalkwyk, ये भी आते हैं साउथ अफ्रीका से, जस्टिस सिंह, सौरभ नेत्रावलकर, अली खान आपको एक पेस डिपार्टमेंट को लीड करते हुए दिख जाएंगे। अब देखें जो पाकिस्तान की टीम है, रिजवान ओपन करना चाहिए बाबर के साथ, मेरे हिसाब से सैम अयूब को शायद जगह न दी जाए, उनको कैरिबियन के अंदर सुपर एट में अगर टीम पहुंच जाती तो जगह दी जाएगी। उस्मान खान वन डाउन आएंगे, फखर जमान का ढाई सौवा टी ट्वेंटी मैच है, आजम खान कीपिंग करेंगे, आजम खान खेलेंगे तो फील्डिंग नहीं करते हो। इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, इमाद वसीम, शाहीन शाह अफरीदी, हैरिस रऊफ, मोहम्मद आमिर आपको दिख जाएंगे। अब देखें पाकिस्तान की टीम की दिक्कत क्या, हम देखते हैं इस वर्ल्ड कप साइकिल में, ठीक है, क्या हुआ है आप देखो। इस वर्ल्ड कप साइकिल का मतलब है जो पिछला वर्ल्ड कप हुआ था ऑस्ट्रेलिया वाला, उसके बाद से जितने मैचेस हुए हैं टी ट्वेंटी के, उनमें most two hundred plus scoring batting first India के हैं बारह, पाकिस्तान का भाई साहब एक है जो आया था वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट कराची के अंदर, ठीक है, दो सौ। ये टीम बना ही नहीं पाती दो सौ के ऊपर स्कोर पहले बैटिंग करते हो, पता नहीं क्या दिक्कत है इस टीम को, पाकिस्तान को। मतलब ये सोचो आप, श्रीलंका ने दो बार बना दिया, बांग्लादेश ने दो बार बना दिया 200 प्लस स्कोर, जिम्बाब्वे ने चार बार बना दिया, पाकिस्तान एक बार बना पाई है। ये इनके लिए एक थप्पड़ जैसा है, मतलब किसी ने आके थप्पड़ मार दिया, ऐसा स्टैट्स है पाकिस्तान के लिए। Team batting first run rate देखो आप, पाकिस्तान का है एट पॉइंट जीरो वन का, ठीक है, मतलब क्या ही बोलूँ यार मैं, बहुत ख़राब खेला उन्होंने बैटिंग फर्स्ट करते हुए, स्कोर्स अच्छे बना ही नहीं पाते। और सिंस ट्वेंटी ट्वेंटी वन अगर आप देखते हैं रन्स पर ओवर आठ वाला है, इक्यावन में से छब्बीस मैच जीते हैं या तेईस मैचेस आ रहे हैं टी ट्वेंटी के अंदर। देखते हैं क्या कर पाते हैं ये। एवरेज ट्वेंटी फोर, दो सौ आठ हाईएस्ट, लोएस्ट एक सौ पंद्रह। अब देखिए Pakistan world cup players in C P L, ये इनको एडवांटेज मिलेगा जब सी पी एल के वेन्यूज़ के ऊपर मैचेस होंगे कैरिबियन के अंदर। सात प्लेयर्स को एक्सपीरियंस है, स्पेशली इमाद और मोहम्मद आमिर का बहुत बड़ा रोल होगा। इकोनॉमी पे ध्यान दीजिए, six point five and six point two की है यार, the big match players. T twenty world cup के अंदर प्लेयर्स का कैसा परफॉर्मेंस आया फ्रॉम पाकिस्तान। रिजवान है तेरह मैचेस के अंदर वर्ल्ड कप के अंदर चार सौ छप्पन रन है, फोर्टी वन की एवरेज है, चार फिफ्टी है। बाबर आजम की पाँच फिफ्टी है, तेरह इनिंग्स के अंदर चार सौ सत्ताईस रन है, छत्तीस की औसत। स्ट्राइक रेट बहुत ख़राब है दोनों का, एक सौ बीस, एक सौ चौदह। फ़खर जमान का एक सौ बीस का स्ट्राइक रेट है, छः मैचेस में एक सौ उनतीस रन। इफ्तिखार अहमद का छः मैच में एक सौ चौदह। शादाब खान का छः मैचेस के अंदर नाइन्टी एट रन है।
और बॉलिंग डिपार्टमेंट में शादाब खान तेरह मैचेस में बीस wicket T twenty world cup जैसे इवेंट्स को बहुत पसंद करते हैं। इकोनॉमी में देख के चौंक गया सिक्स पॉइंट वन की है। और शाहीन शाह अफरीदी का तेरह मैच में अठारह विकेट सिक्स पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी ये तो भाई अलग बॉलर है। हैरिस रॉफ तेरह में सत्रह विकेट सात की इकोनॉमी मोहम्मद आमिर का सत्रह में सत्रह विकेट है, जो नंबर्स थोड़े से ख़राब है, क्योंकि आप एक्सपेक्ट करते हैं कि पर मैच एक विकेट नहीं, पर मैच डेढ़ या दो विकेट निकाले मोहम्मद आमिर। इमाद वसीम का नौ में सात, नसीम सात तो भाई साहब सात मैचों में तीन विकेट निकाल पाए हैं सिर्फ। रिसेंट फॉर्म भी ख़राब है। ये यूएसए के टी ट्वेंटी I stats मैंने आपको पहले भी बताए थे जब वीडियो हमने पहली बार शूट किया था, तो मैं दोबारा नहीं बोलूँगा, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो। ये इनके टी ट्वेंटी I stats है इंटरनेशनल वाले हर एक प्लेयर के। Steven Taylor head to head नहीं खेला, वैसे किसी ने नहीं खेला। वेन्यू के ऊपर छह मैचों में तीस रन है, एक विकेट है। बैटिंग फर्स्ट पंद्रह नाबाद, चेस पे जीरो पंद्रह जीरो जीरो, तीन तो डकअप आएंगे including the last game, but देखना आएगा होगा इस गेम में किस तरह से स्टेप अप करता है। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा था, इकतीस रन, बीस रन दो विकेट, उनचालीस रन एक विकेट, चौवन रन बाईस रन, शानदार जानदार आंकड़े में इसकी मैंने एक और डेटा ऐड करी है जो आपको थोड़ी देर में बताऊंगा मैं। फिर आपको दिख जाते हैं यहाँ पे मोनाक पटेल, पांच मैचों के अंदर तैंतीस रन से चार पाँच, चेस पे आठ जीरो सोलह। मोनाक पटेल भी थोड़ा सा स्ट्रगल गया है, but is a good player, Gujarat से आते हैं ये। एंड्रयू गॉस अठारह की औसत, बैटिंग फर्स्ट चेस के ऊपर चालीस की औसत, वेन्यू के ऊपर पैंसठ रन है, चेस करते हुए बैटिंग फर्स्ट पैंसठ सत्ताईस जीरो तेईस चार सत्तावन पचास। और अगर आप नहीं जानते ये जो प्लेयर्स हैं यूएसए के कहाँ कहाँ से आए हुए हैं, तो मोनाक पटेल गुजरात से, अली खान पंजाब फ्रॉम पाकिस्तान, कोरी एंडरसन न्यूजीलैंड से, हरमीत सिंह मुंबई राजस्थान अंडर नाइनटीन भी खेला है इसने, रा, राजस्थान रॉयल्स के लिए खेला है और इंडिया अंडर नाइनटीन खेला है। नॉस्टिस कैंसगी ने तमिलनाडु में पढ़ाई करी। एंड्रयू गॉस साउथ अफ्रीका से आते हैं। मिलिंद कुमार दिल्ली के लड़के हैं, आरसीबी और दिल्ली डेयरडेविल्स के लिए खेल रखा है आईपीएल में। सौरभ नेत्रावलकर मुंबई का, निरसक पटेल गुजरात का, शाहीन जहांगीर कराची का अंडर नाइनटीन पाकिस्तान के लिए खेल चुका है। शार्डली वन शाल्कविक साउथ अफ्रीका के प्लेयर है। तो ये जो टीम है ना, ये वर्ल्ड इलेवन की टीम है, ऐसा लग रहा है मेरे को अमेरिका की। एंड्रयू गॉस ना सीरियसली कहूँ बहुत अच्छा प्लेयर है। चेस के ऊपर मैंने लिख के भी दिया था आपको, चालीस की औसत है। चेस के ऊपर ना ये अलग प्लेयर बन जाता है एंड्रयू गॉस, नजर रखना उस प्लेयर पे, बहुत ही कंसिस्टेंट प्लेयर, स्टाइलिश है। एरन जोन्स भाई क्या पारी थी, मतलब किसी ने उम्मीद नहीं करी थी। मैं भी सीरियसली कह रहा हूँ, जितने मेरे भाई बंधु मेरे साथ वीडियो बनाते हैं उनसे भी मैंने बात करी थी, अपने फैंटेसी के जो दोस्त हैं, मैं कह रहा था भाई ये बंदा कैसे चमक गया। जहाँ पे यूएसए के अंदर फैंस आए होंगे मैच देखने इतने बड़े मंच के ऊपर, सब स्टीवन टेलर से एक्सपेक्ट कर रहे होंगे जो क्रिकेट फैंस हैं आमतौर पर, जो क्रिकेट को अच्छे से फॉलो करते हैं, और जो नए बंदे इस मैच के अंदर एज ए फैंस देखने आए थे वो सब एरन जोन्स को सुपरस्टार मानने लग गए। मानना भी चाहिए, बट स्टीवन टेलर उससे बड़ा सुपरस्टार रहा, बट उसने कुछ नहीं किया। एरन जोन्स को लोग पहचानेंगे अगर ऐसी पारी खेलता है तो दोबारा।
फिर आते हैं यहाँ पे कोरी एंडरसन, सात मैचों में 204 रन इसने हेड टू हेड खेला है न्यूजीलैंड की तरफ से, that's why against Pakistan. तीन विकेट से 8.4 की इकोनॉमी, 22 का स्ट्राइक रेट है। और क्या इनिंग्स है, बैटिंग फर्स्ट 48, 82 not out, 21 44 नाबाद, चेस पे 0-9। वेन्यू के ऊपर चार मैच में 150 रन है, तीन विकेट है, must pick as a normal player, captain vice captain भी आप कर सकते हैं। नीतीश कुमार हेड टू हेड नहीं खेला है, वेन्यू के ऊपर चार मैच में इकतीस, जीरो जीरो, इकतीस चेस पे आया है। हरमीत सिंह हेड टू हेड नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर पाँच में पाँच विकेट्स है। थोड़ी बहुत बैटिंग, थोड़ी बहुत आपको बॉलिंग करके दे देता है ये, बॉलिंग तो वैसे तीन से चार ओवर करके ही देगा। Charlie van Schalkwyk zero wicket ball first, last game में बहुत खराब स्पेल था, जिस तरह से बॉलिंग कराई थी, मतलब कंट्रोल नहीं दिखाता इतना। मेरे वाइस कैप्टन थे उस गेम में ये। जैसे Singh zero wicket ball first at this venue, recent form एक एक विकेट वाला रहा है ये। सौरभ नेत्रावालकर चार मैचों में तीन विकेट, बॉलिंग फर्स्ट दो में दो, बॉलिंग सेकंड दो मैच में एक विकेट। सामने बाबर रिजवान होंगे तो हम एक्सपेक्ट नहीं करते कि नेत्रावालकर उनका आउट कर दें, मतलब कर भी सकते हैं, बट हम उम्मीद करते हैं कि वो सिंगल डबल वाले प्लेयर्स हैं, रिस्क फ्री शॉट्स खेलते हैं तो अच्छा खेलने चाहिए और सौरभ नेत्रावालकर को काउंटर अटैक कर सकते हैं। अली खान का एक मैच में एक विकेट है, हेड टू हेड नहीं है यार, ये हेड टू हेड नहीं है। वेन्यू के ऊपर चार मैच में छः विकेट, बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, हेड टू हेड तो नहीं खेला इसने। नॉस्टस मिलिंद कुमार का पाँच मैच में फोर्टी एट, निसर्ग पटेल, शान जहांगीर पाँच मैच में एक सौ सोलह रन से इस वेन्यू के ऊपर। पिछले गेम में अली खान का पहला, तीसरा, अठारहवां, बीसवां था, नेत्रावलकर का दूसरा, ग्यारहवां, हरमीत सिंह ने चौथा, छठवां, नौवां, तेरहवां डाला, जैसी सिंह का पांचवा, सातवां, सोलहवां, शार्ली वन शालक्विक आठवां, बारहवां, चौदहवां, टेलर का दसवां था, कोरी एंडरसन ने पंद्रहवां, सत्रहवां, उन्नीसवां, मतलब इसको ब्रावो बना दिया था टीम ने, डीजे ब्रावो या पतिराना, डेथ में तीनों डाल दिया आके भाई अपना। पाकिस्तान के टी ट्वेंटी स्टैट देखते हैं। रिजवान का निन्यानवे टी ट्वेंटी मैच, अगले मैच में माइलस्टोन होगा, याद रख लेना आप, अगर मैं ऐड नहीं कर पाऊँ ऐसे कर दूंगा। फोर्टी नाइन की एवरेज, बत्तीस सौ रन, एक सौ अट्ठाईस का स्ट्राइक रेट। बाबर आजम दूसरे नंबर पे आ गए हैं, most run in the T twenty I history. Virat Kohli पहले पे हैं, दूसरे पे अपने बाबर आ गए हैं। अपने मतलब विराट भी अपने भाई, कुछ अलग ही मतलब मत निकाल लेना आप लोग, हर प्लेयर मेरे लिए अपना होता है, क्योंकि मैं as a cricket fan match देखता हूँ, not as a nation based, क्योंकि मेरे को क्रिकेट से ज़्यादा प्यार है। उस्मान खान छः मैचेस में 97 रन, 141 का स्ट्राइक रेट है। 88 मैचेस में फखर जमान 1800 रन, 133 का स्ट्राइक रेट। आजम खान दस मैचेस, I mean तेरह मैच, दस की औसत, one eight, one thirty five का स्ट्राइक रेट, 88 रन है भाई के सिर्फ। चाचू अच्छा खेलता है, चौंसठ मैच में हज़ार रन है। शादाब खान के 100 मैचेस में 635 रन है। इमाद का बहत्तर मैच में 500 के आसपास, शाहीन के छियासठ मैच में 110 रन और सैम आयुब का 21 मैच के अंदर एक सौ अट्ठाईस का स्ट्राइक रेट, दो सौ छियासी रन है।
अब हम आते हैं जरा बॉलिंग डिपार्टमेंट की तरफ। इफ्तिकार तेईस इनिंग्स में आठ विकेट है, शदाब का 94 इनिंग्स में 107 विकेट है, 19 का स्ट्राइक रेट है। इमाद भाऊ का इकहत्तर में सत्तर विकेट, इक्कीस का स्ट्राइक रेट है टी ट्वेंटी I में। शाहीन शाह अफरीदी भाई गजब का बॉलर है बंदा, एक छियासठ मैच इक्यानवे विकेट्स। सेम हैरिस रऊफ भी छियासठ मैच, बट इसके विकेट ज़्यादा हैं, पिचानवे हैं, चार विकेट ज़्यादा निकाल रखा भाई ने। मोहम्मद आमिर सत्तावन में चौंसठ विकेट्स है, विकेट टेकर इतने नहीं है ये, बट गुड बॉलर। आयुब तीन में जीरो। नसीम शाह का चौबीस इनिंग्स में उन्नीस विकेट है, थोड़ा सा इसका टी ट्वेंटी करियर इतना खास नहीं रहा, इससे बेटर अब्बास अफरीदी का है। नौ मैचों में सोलह विकेट, ग्यारह का strike rate, the best strike rate in this team वह है हमारे अब्बास अफरीदी का। रिजवान, वैसे तो मैं सीरियसली कहूँ ना, बहुत कम प्लेयर्स ने सोने भी खेला, तीन ही तो प्लेयर्स है। एक शदाब है जिसने खेला था सैन फ्रांसिस्को के लिए, जितना मुझे याद आ रहा है मेजर लीग के अंदर, सियाटल ऑर्कर्स के लिए इमाद वसीम ने खेला था। तो ये तीन प्लेयर्स है, एक हैरिस रऊफ भी खेला था आके मेजर लीग के अंदर, तो तीन प्लेयर्स ने मेजर लीग खेली थी, तीन प्लेयर के स्टैट्स है वेन्यू के। तो फॉर्म की बात करते हैं, रिजवान तेईस जीरो छप्पन पिचहत्तर एक बाईस पैंतालीस, one of the finest player. Babar Azam छत्तीस बत्तीस पिचहत्तर जीरो सत्तावन उनहत्तर, बहुत ही कंसिस्टेंट प्लेयर है। उस्मान खान अड़तीस इकतीस सोलह, पीएसएल के अंदर बहुत अच्छे रन बनाए थे। आप ये देखो पीएसएल में इसका फॉर्म सत्तावन छत्तीस इक्कीस शतक नाबाद, एक सौ छह नाबाद, दो बैक टू बैक शतक, उससे पहले 96 भी किया था भाई ने पीएसएल में। इसकी तीन बैक टू बैक सेंचुरी हो जाती, थोड़ा सा अनलकी रह गया था। बहुत ही स्वैगी प्लेयर है, अगर आप इसको ध्यान से देखते हैं, स्टाइलिश प्लेयर है। यू पहले यूएई के अंदर खेलता था, फिर यहाँ आ गया पाकिस्तान में। मतलब सोचो एक छोटे देश से बड़े देश में आके खेलना, जैसे इयन मॉर्गन की कहानी है, आयरलैंड से वो गया था इंग्लैंड में, ऐसे एक सुपरस्टार बन सकता अगर अच्छा खेला तो फ्यूचर में आगे की गेम्स में भी। मगर जमान नौ पैंतालीस अठहत्तर बीस, इसका रिसेंट फॉर्म इंटरनेशनल के अंदर कमाल का है, fifty four sixty one forty three twenty seventy eight forty five नौ, मतलब पिछली छः सात इनिंग्स में सिर्फ एक सिंगल डिजिट स्कोर से, वरना हर बार स्कोर किया इसने। आजम खान और इसके जो नंबर्स है ना वर्सेस लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स में बहुत अच्छे हैं, बहुत बुरा मारता है ये। वहाँ पर हरमीत सिंह होंगे, वहाँ पर आपको मीडियम पेसर दिख जाते हैं, शार्डली वन शाल को एक जस्सी सिंह, इनको धोएगा ये अगर बैटिंग आ गई तो। आजम खान जीरो ग्यारह अठारह तीस स्ट्रगल किया है। इफ्तिकार चाचू इक्कीस तेईस पाँच सैंतीस, नीचे बैटिंग आएगी, देखते हैं क्या कर पाता है। शदाब खान का इस वेन्यू के ऊपर तीन मैच में एक सौ सात रन है, तीन विकेट्स हैं, सिक्सटी वन नौ, चेस के ऊपर सैंतीस, देखने लायक होगा कैसा प्रदर्शन देता है। रिसेंट फॉर्म भाई खत्म है इस बंदे का, zero wicket zero wicket zero wicket एक विकेट जीरो जीरो। इमाद वसीम चार मैचों में छह विकेट, यहाँ पे बहुत अच्छी बॉलिंग कराई है, सिक्स पॉइंट वन की इकोनॉमी, बॉलिंग फर्स्ट दो में तीन, बॉलिंग सेकंड भी दो में तीन विकेट्स है, एक भी बार विकेटलेस नहीं गया। रिसेंट फॉर्म भी अच्छा था इसका।
शाहीन शाह अफरीदी जैसा फॉर्म किसी के पास नहीं है। लास्ट मैच छोड़ दो जो इनका केनिंगटन ओवल के ऊपर हुआ था, चौथा T twenty Pakistan versus England का, उससे पहले तीन विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो wicket. One of the finest bowler around the globe. Haris Rauf इस वेन्यू पे तीन मैचों में दो विकेट है, इकोनॉमी आठ की है, बॉलिंग फर्स्ट एक में एक, बॉलिंग सेकंड दो में एक, फॉर्म तीन दो एक जीरो एक जीरो जीरो दो। अच्छा डालता है वैसे, पावर प्ले में नहीं, सिर्फ बाद में अच्छा डालता है। Mohammad Amir head to venue कुछ नहीं खेला, फॉर्म खराब है, जीरो जीरो एक एक जीरो एक दो। पता नहीं चला ये भाई साहब इंडिया वाले मैच में जाग जाए, भरोसा ही नहीं इसका। Saim Ayub head to venue कुछ नहीं खेला, रिसेंट फॉर्म आप देख लो बहुत खराब रहा है, दो चौदह छः पैंतालीस एक बीस बत्तीस चार। नसीम शाह जीरो एक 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 एक, मतलब इसने मोस्टली पिछले कुछ गेमों में या तो एक विकेट निकाला तो कुछ नहीं किया। अब्बास अफरीदी विकेट टेकर है, दो दो जीरो, मतलब सोचो आप टी ट्वेंटी करियर में नौ मैचों में सोलह विकेट निकाल चुका है लड़का। इसके बाद स्किल्स है विकेट टेकिंग, जैसे हम एंड्रू टाई को देखते हैं, जिस तरह से हम कुछ बॉलर्स होते हैं ना जो विकेट्स निकाल जाते हैं, हर्षल पटेल इसी कैटेगरी में आता है वो। अबरार मिस्टी लेके आएंगे स्टार्टिंग और शाहीन, मोहम्मद आमिर, इमाद, हैरिस रॉफ। डेथ के अंदर है शाहीन, हैरिस रॉफ, मोहम्मद आमिर, एक और शदाब का डाला जा सकता है डेथ में। मोनाक पटेल वर्सेस इमाद, छः बॉलों में एक रन दिया है। स्टीवन टेलर को तीन बॉल में जीरो रन दिया है। ये I think power play में डालेगा दो ओवर इमाद और ये दोनों को कच्चा छपा सकता है स्टीवन टेलर मोनाक पटेल को। एंड्रू गॉस अगेंस्ट मोहम्मद आमिर, चौदह गेंद पच्चीस रन, दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। हैरिस रॉफ ने चार बॉलों में पाँच रन देके एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। नितीश कुमार वर्सेस शदाब, दस गेंद सात रन, एक बार आउट किया है। कोरी एंडरसन वर्सेस इमाद, सत्ताईस गेंद उनतीस रन, पाँच इनिंग्स में दो बार चलता कर रखा भाई को। अली खान का ही होगा मोस्टली मैचअप और कोरी का। बाबर आजम छब्बीस गेंद चौबीस रन, दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। अली खान ने आउट ही नहीं किया क्या यार इनको, एक को किया है मात को, पच्चीस बॉल अड़तीस रन, चार इनिंग्स में एक बार। नेत्रावालकर वर्सेस शदाब, वो मेजर लीग के अंदर आमना सामना हुआ था, दो बॉल में जीरो रन देके एक बार आउट किया हुआ है। अब देखें शानदार जानदार आंकड़े। Babar Azam in the mid phase after the T twenty World Cup twenty twenty two, मतलब क्या खेला बंदा, बासठ की औसत है मिड फेस के अंदर, तीन सौ दस रन है दो सौ चार गेंदों में, ग्यारह इनिंग्स में पांच बार आउट हुआ है। रिजवान ये तीसरा क्रिकेटर है after Surya Kumar Yadav and Aaron Johnson. जो एरन जॉनसन थे ना हमारे कनाडा के प्लेयर, स्टाइलिश प्लेयर है वो भी, ये तीसरे ऐसे प्लेयर है इस वर्ल्ड कप साइकिल के अंदर जिसकी फिफ्टी प्लस एवरेज हो और जिसने पाँच सौ के ऊपर रन स्कोर करे हो। तो ये रिजवान की काबिल तारीफ चीज़ है। बाबर की भी पाँच सौ के ऊपर रन है, बट एवरेज फोर्टी सिक्स के आसपास है इस वर्ल्ड कप साइकिल में। Azam Khan in the mid phase after the T twenty World Cup twenty twenty two, forty three ball face off करी है। मिड फेस मतलब समझते हो आप क्या होता है, ओवर सात से पंद्रह, दस इनिंग्स में सात बार आउट हुआ है, पांच की औसत है। Shadab Khan failure in the mid phase since twenty twenty three, मतलब ये बंदा टीम में है ही इसलिए कि मिड फेस को कंट्रोल कर सके। ये बैटिंग में जब आता है इसको ओवर सात से पंद्रह के बीच में भेजा जाता है कि आप जाओ लप्पे मारो, काउंटर अटैक करो स्पिनर्स को, और इसका काम होता है विद the ball भी आप आओ ओवर सात से पंद्रह के बीच में आके विकेट्स निकालो। बट इसका फेलियर हुआ है कैसे, अब ये देखो आप विद the ball चौदह इनिंग्स में आठ विकेट है, नौ की इकोनॉमी है with the ball. With the bat चौंसठ गेंदों में सिक्सटी सेवन रन है, दस इनिंग्स में छह बार आउट हो चुका मिड फेस के अंदर, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आई है इस भाई को। Shaheen second best bowler in terms of the strike rate, जिसने मिनिमम पंद्रह मैचेस खेले हों after Alpesh Ramjani. T twenty world cup के बाद से इसने जो पिछला हुआ था तैंतीस विकेट्स निकाले उन्नीस मैचेस में, मतलब क्या बॉलर है भाई ये बंदा। Haris Rauf is very expensive in the power play since twenty twenty three. क्यों? नौ इनिंग्स में सिर्फ एक विकेट निकाला है, नौ ओवर बॉलिंग करी है इसने पावर प्ले के अंदर टी ट्वेंटी I में, ठीक है, एक सौ तेरह रन कंसीड करें, तो पावर प्ले वाला बॉलर है ही नहीं हैरिस रऊफ, एक ओवर करा लो उससे एट मैक्सिमम। स्टीवन टेलर की सबसे बेस्ट एवरेज है पावर प्ले में डेढ़ सौ की इस वर्ल्ड कप साइकिल में। सेकंड नंबर पे फिलिप सॉल्ट आते हैं, इसने बना एक सौ चार गेंदों में डेढ़ सौ, छह इनिंग्स में एक बार आउट हुआ, वन फोर्टी फोर का स्ट्राइक रेट है। और ये फर्स्ट प्लेयर है, आपको पता है टी ट्वेंटी सेंचुरी लगाने वाला दो हज़ार तेरह में यूएसए के लिए। ये मैंने आपको पूरी कहानी बता दी किसने क्या किया हुआ है, ये भी आपको पता होना चाहिए। कोरी एंडरसन पांचवें प्लेयर बने जिसने दो टीम्स के लिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खेला हो। पहले रोलोफ वैन डर मर्वे थे, South Africa Netherland, Dirk Nannes Australia Netherland, Mark Chapman Hong Kong New Zealand, David Wiese South Africa Namibia, Corey Anderson New Zealand और यूएसए के लिए खेल रहे हैं। ठीक है, कॉमन कैप्टन बाबर रिजवान अलग जाना तो कोरी एंडरसन है, Shaheen Shah Afridi, Steven Taylor, Haris Rauf का आप रोटेट कर सकते हैं। टीम्स की बात कर लेते हैं फटाफट। अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करती है तो मेरी टीम में बाबर और Rizwan common captain vice captain होंगे, और अलग जाना है आपको। अगर पाकिस्तान की टीम पहले गेंदबाजी कर रही है, शाहीन से बेस्ट कैप्टन से ऑप्शन नहीं हुआ इस गेम के अंदर, और वाइस कैप्टन में फिर आप हैरिस रऊफ को कर सकते हैं। ये दो प्लेयर्स आपको बहुत बड़ा योगदान देते हुए दिख सकता है अगर पाकिस्तान की टीम पहले गेंदबाजी करती है तो। हल्का सा आउट ऑफ the box जाना है, Imad Wasim carry with the special guy, और पाकिस्तान पहले बैटिंग कर रही है, आपको लग रहा है हल्का सा पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर दिक्कत में आ सकता है, क्या होता है बाबर और रिजवान थोड़े सस्ते में आउट हो जाए बाई चांस, तो फिर शादाब खान एक बड़ी पारी खेल सकता है विद the bat, और विद the ball आपको दो तीन या एक आध दो विकेट तो इजीली निकाल के दे सकता है। उस केस में आप शादाब खान को कैप्टन कर सकते हैं। Amir as a normal player, Corey Anderson है, स्टीवन टेलर एक ऐसा प्लेयर है जो शायद एक ओवर मुश्किल से डाले अगेंस्ट फखर जमान, एक ही लेफ्ट ही होगा मिडल ऑर्डर के अंदर, इमाद होगा तो थोड़ा नीचे आएगा, आप एक्सपेक्ट नहीं करेंगे इमाद तक बैटिंग चली जाए, क्योंकि वहाँ पे आजम खान होंगे, वहाँ पे शादाब आएंगे, फिर आएंगे इमाद सबसे लास्ट में, तो उसको बॉलिंग करना थोड़ा मुश्किल। तो विद the bat ये शाहीन शाह अफरीदी के सामने विकेट दे सकता है, ये विकेट दे सकता है इमाद वसीम के सामने, जहाँ पे इसने दो बॉल में जीरो रन बनाए, उनके सामने एक बार आउट हुआ है। तो टेलर को आप निकाल सकते हैं, ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है, but let's see. Andrew Gous को आप ले सकते हैं, बहुत अच्छा प्लेयर है विकेट कीपिंग सेक्शन में। उस्मान खान को मैंने बैक किया है, बहुत बढ़िया प्लेयर। फखर जमान एक स्पेशल क्रिकेटर है। तो इस तरह से मेरी टीम बनी। अलग क्या करना है तो अलग के लिए मैंने आपको बता दिया, एंड्रू गॉस को आप बैक कर सकते हैं, मोनक पटेल पर रिस्क होगा, एक high quality left arm pacer होंगे दो दो आमिर और Shaheen is one of the high quality fast bowlers around the globe. Babar Azam, Aaron Jones को आप बैक कर सकते हैं, एटी सेवन सिलेक्शन परसेंटेज है, बट इतने कंसिस्टेंट नहीं है। लास्ट गेम में मैं मानता हूँ बहुत अच्छी पारी खेली इन्होंने, डिजर्व भी करते हैं फैंटेसी टीम में लेना, बट इस गेम में मेरे हिसाब से अगेन दिस साइड थोड़ा सा मुश्किल होगा। फखर जमान बैटिंग फर्स्ट में ड्रॉप मत करना। सईम अयूब खेलता तो आप उसको भी ले लेना, चल गया तो चल गया, राम भरोसे। Corey Anderson must pick, Shadab must pick for me, तेरह मैचों में बीस wicket T twenty world cup में। टेलर आपका कॉल रहेगा। चार्ली वन शालफिक को लिया मैंने, नहीं लिया यार उसको, चार्ली शालफिक को। शाहीन, हरमीत सिंह बॉलिंग फर्स्ट में अली खान को टीम में ले लेना एटमोस्ट। देखते रहिए Stats Guruji, सी सुन, जय हिंद। कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताना। चैनल पर न्यूज़ सब्सक्राइब करो, घंटे बटन दबा दो और वीडियो को यार शेयर किया करो। अच्छा लगता है देख के, मैं मानता हूँ ज़्यादा हो रहा है ये, थोड़ा ज़्यादा सिर पे चढ़ रहा हूँ मैं आपके, बट यार वीडियो शेयर करते हो तो क्या होता है पता, आपको अपना परिवार बढ़ता है, आपको भी खुशी होगी कि यार आपका भाई जो स्टार्ट कर रहा था वीडियो, आज कई लोग उसकी वीडियो और देख रहे हैं। क्योंकि at the end of the day जो मेहनत कर रहा हूँ मैं ये चाहूँगा ना यार और लोगों के पास ये वीडियो पहुँचे। अब यूट्यूब तो अपना काम कर ही रहा है, बट आप भी जब जो वीडियो देखते हैं ना बंदे बंदे कह लो आप भाई या जो बहन देख रही हैं, जो वीडियो देखते हैं वो अगर वीडियो को शेयर करते हैं तो एक अलग इमोशन और एक अलग पॉजिटिविटी क्रिएट होती है, क्योंकि आप दिल से शेयर कर रहे हो, वहाँ से दिल से दिल जुड़ते हैं। अब यूट्यूब कितने को भी रेकमेंड करे वो बात अलग है, वो कितने लोगों तक वीडियो को पहुँचे, बट जब आप करोगे तो ये दिल है ना भाई साहब, ये आपके लिए और बेहतर करने का सोचेगा। वैसे तो हमेशा ही करता हूँ मैं, आज तक ऐसा हुआ नहीं कि जो मैंने बेहतर करने की ना सोची हो। हर वीडियो के अंदर आपको अलग अलग डेटा, फलाना ढिमका, ये माता फूड़ी सब दिखती है। तो देखते रहिए Stats Guruji, see soon and that's it for true. देखो मेरा सेक्शन भी बना लिया हमने, गुरु एंड स्टैट्स, मतलब यहाँ पे गुरु भी बैठा है, ठीक है। गुरु तो क्या हूँ मैं यार, घंटा का गुरु हूँ, ऐसा छोड़ो। स्टैट्स तो मैं दे रहा हूँ आपको, तो गुरु एंड स्टैट्स वाला सेक्शन भी मैंने आपके लिए ऐड कराया ड्रीम इलेवन के अंदर, तो आप यहाँ पे भी जाके चीज़ें देख सकते हैं। सी सून, जय हिंद, देखते रहिए Stats Guruji.